जय गायत्री माँ। आप सभी मित्रों को मेरे YouTube चैनल में प्यार भरा स्वागत करता हूं। तो चलिए हम आज बताते हैं घण्टारावा सनपुष्पी के बारे में। संस्कृत नाम है घण्टारावा और सनपुष्पी, हिंदी में इसको झुनझुनिया बोलते हैं, सनपुष्पी बोलते हैं और इसके एक और नाम है पटसन बोलते हैं। और छत्तीसगढ़ी भाषा में इसको कहते हैं डोंगरी सन, बन संग सन। तो इसके बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा। और यह इसकी खेती की जाती है और छत्तीसगढ़ के समस्त जितने भी मेरे भाई बहन उनसे निवेदन है कि इस खेत खलिहान में भी दिखता है तो इसको उखाड़ करके नहीं फेंकना चाहिए, वनौषधि है, इसके संरक्षण सुरक्षा करना चाहिए, तभी काम देगा। और यह लगभग पाँच छः फुट तक ऊंचा होता है और सन जैसा होता है, लेकिन सन थोड़ा कड़ा होता है। अब इसकी जो लकड़ी होती है और थोड़ा पतली मजबूत नहीं होती, जल्दी टूट जाता है। और सन जैसे इसमें पीले पीले फूल लगते हैं, कुछ में तो पीले नारंगी रंग के पुष्प लगते हैं, बीच में काले काले जैसे धारियाँ होता है। तो इनके हम आयुर्वेदिक प्रयोग आप लोगों को बताएंगे और जानकारी मैं दूंगा, जिससे कि आपको स्वस्थ लाभ मिले और अच्छी जानकारी मिलेगी। और और आप सभी से निवेदन है कि पेड़ पौधा की सुरक्षा कीजिए और उसे बचाइए, जिससे कि समस्त पेड़ पौधा की रक्षा हो सके और पर्यावरण की शुद्धि हो सके। और छत्तीसगढ़ से लोगों से सनम्र निवेदन है कि भाई आप लोगों से कि पेड़ पौधा की सुरक्षा आप जरूर कीजिए, वनस्पति पेड़ पौधा को आ, नाश ना कीजिए। अगर एक पौधा आप उखाड़ते हो तो उसके बदले में दो पौधा लगाए, जिससे कि वनस्पति का सुरक्षा बनी रहे। मेरे इधर भी क्या है, जो लोग जाते हैं जंगलों में, मैं देखा है पंचमी ऋषि पंचमी वाले के लोग, वो लोग तो पेड़ पौधा को खोद लेंगे, लेकिन उसके बदले में दूसरा और पेड़ पौधा नहीं लगाते। क्योंकि मैंने भी वर्षों के साथ उसके साथ सत्संग किया है, तो मैंने भी ये देखा है कि वो लोग उखाड़ तो लेंगे लेकिन पौधे नहीं लगाते, जिससे कि वनस्पति मिलना भी मुश्किल हो गया। तो इसका आपको ध्यान रखने चलते हैं, कुछ इनके आयुर्वेद प्रयोग को हम बताते हैं। गले और मुख के रोग में, गले इसमें कंठ रोग, मुख में घाव या छाले हो गए हो तो इस पटछन झुनझुनी सनपुष्पी का आप जंगली सन का आप पत्तों का गंडूस करने से आपके घाव और गले की जो सूजन आदि जो विकार है, मुख का समस्त विकारों को दूर करता है। तो इसका आप प्रयोग कर सकते हो। पेट में गड़बड़ी या खराबी, पेट में गड़बड़ी खराबी का मतलब होना दस्त होना, पतला दस्त होना, अतिसार होना और दस्त जैसे और बहुत समस्या है। तो इनके पत्तों का आप क्वाथ बनाइए, क्वाथ बना के लगभग दस मिली के ग्राम के मात्रा में अगर आप पीते हो तो आपके जो पतला दस्त अतिसार है, संग्रहणी है एकदम, उसको यह ठीक करता है यह सनपुष्पी झुनझुनिया। तो इसका आप प्रयोग कीजिए इस डोंगरी सन का, तो इससे आपको लाभ मिलेगा ही मिलेगा। जिसको गठिया रोग से पीड़ित हो, गठिया रोग के पीड़ित आदमी क्या करेगा, इस सनपुष्पी का बीज और पत्ते को पीस करके जिस जगह गठियावात हो गया हो उस जगह कर लगाते हो तो आपके गठियावात को भी निवारण करता है, रोगी को लाभ देता है, तो इसका आप प्रयोग करो। और इनकी पत्ती को पीस करके हल्का आग में तपा करके गर्म करके जिस जगह पर गठियावात हो गया उस जगह पर इसका मालिश करने से गठियावात का जो सूजन हो जाता है और दर्द होता है उसका निवारण करता है। और यह इसकी खेती भी की जाती है, तो आप इनका खेती कीजिए, अपने मेड़ों पर लगाइए और उसी का प्रयोग करो। जिस किसी के शरीर में पुराना से पुराना घाव हो गया हो और घाव होने पर वो सड़ा गड़ा जैसा हो गया है तो इसको पत्तों को पीस करके लगा देने से सड़ा गड़ा घाव को भी भर देता है। यह सनपुष्पी, तो आप इस झुनझुनिया सनपुष्पी का भी आप प्रयोग करके लाभ प्राप्त कर सकते हो। जिस घाव से मवाद निकल रहा हो और मवाद निकलने के बाद परेशानी होता है तो जंगली जो आप सनपुष्पी है उसके पत्ते को पीस कर लगाते हैं तो वहाँ से मवाद निकलना, कंडो आदि जितनी भी चर्म रोग है, विस्फोटक रोग है, उसको भी आराम पहुंचाता है। ये निरापद औषधि है, कोई नुकसान नहीं करता। जो कुष्ठ रोगी से पीड़ित हमारे भाई बहन है वह क्या करे, इसकी पत्ता और जड़ को पीस लीजिए और कुष्ठ रोग जिस जगह पर हो उस जगह पर इसको लगाते हो तो आपको कुष्ठ रोग की जो अंग्रेजी मेडिसिन उसको लेने की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगा और ये कुष्ठ रोग को धीरे से हटा दे। लेकिन आयुर्वेद का काम है बरगद के पेड़ के समान धीरे से असर करता है, लेकिन रामबाण काम करता है। एलोपैथी तो तुरंत खाओगे अभी, आ, जैसे कि कोई किसी को दर्द हो रहा हो तो आप डाइक्लोफेनाक या डाइक्लोविन का टेबलेट खा लेते हो तो पाँच दस मिनट में ठीक कर देगा, लेकिन बाद में ज्यों त्यों कर देता है। तो इसके प्रयोग से धीरे से लाभ होता है लेकिन स्थायी लाभ होता है। जिसके शरीर में सर्वांग सूजन हो गया है, पूरे शरीर भर सूजन हो गया है, वह इसके बीज को पीस करके अगर सर सभी शरीर पर लेप करते हो तो सभी शरीर का जो सर्वांग जो रो, रोग है, सूजन है, उसको ठीक करके रोगी को लाभ देता ही देता है। इसमें किसी प्रकार संदेह नहीं। सनपुष्पी को बचाओ, उनकी सुरक्षा करो। मैं आप सभी से विनती करता हूँ, पेड़ बचाओ, जंगल बचाओ, यही आप सबसे।